Hello and Welcome to Easy Learning, Smart Learning C++ के Lecture Series में हम बहुत सारे Topics जो है वो कवर करेंगे तो इन्हें में Playlist में उनकी सही Position पे लखाते जाऊंगा तो आप इस Playlist को Continue करना देख सकते हैं और अब जो पूरी Playlist है वो बहुत सारे Courses जैसे BCA, MCA, MSC, IT वगरा में जो C++ का Syllabus होता है उसे मैं Cover Up करूँगा तो आज का जो Topic है हमारा वो है Array in C++ तो चलिए शुरू करते बिना देरी किया सबसे पहला सावाल हमारे दिमाग में यह आता है कि Array होता क्या है? देखे, Array कुछ और नहीं Array is the Simplest Simplest Data Structure आप इसे कह सकते हैं सबसे Simplest Data Structure होता है जो Which Stores Similar Data Items Similar Data Items का मतलब अगर Integer है तो Integer और अगर Float है तो सारे इसके जो Elements होंगे Float होंगे तो यह Group of Similar Data Items होता है और इसके जो भी Elements होते हैं वो Adjacent Location में Store होते हैं Adjacent का मतलब आप ऐसे समझिए जैसे आप एक Cinema Hall में बैठे हैं तो आपके बाद में Next बैठता है फिर उसके बाद में Next बैठता है आपके Left में आपके Right में बहुत सारे लोग बैठे होते हैं उसी तरीके से हम इसे Adjacent Location कहते हैं और इसे कई बार अपन Contiguous Location भी कहते हैं तो Contiguous इसलिए बन जाता है क्योंकि एक के बाद दूसरे के बाद ही तीसरा आएगा और आप इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि किस तरीके से Array का जो Location है वो Store नहीं होता जैसे आप माल लिजए आपके बास में Memory Location है तो इसमें ऐसा कभी नहीं होगा कि एक कोई है जो यहां पे बाद गया और दूसरा जो है वो किसी अन्य Location पे बाद जाएगा मतलब इसका यह होगा कि अगर यह पहला Location है तो यह आपका दूसरा Location होगा और यह आपका तीसरा Location होगा तो यह Array का Storage का System होता है Array को आप Define कैसे करते हैं तो जैसे हम C में Array को Define करते हैं सेम वही Method, सेम वही Procedure इसमें भी है आप सबसे पहले कोई भी Data Type लिखे Data Type लिखने के बाद में Array का नाम लिखे For example X या Y और उसके बाद में फिर X Array आप यहांने नाम लिख दिया और इसका जो भी आपका Size है जो Script Size है वो आप यहां पर दे देंगे जैसे 10 तो यह Array जो है यह क्या हो जाएगा, Declare हो जाएगा तो इसका Syntax कुछ इस तरीके से बनता है कि Data Type रहता है सबसे पहले फिर Array का नाम और उसके बाद में फिर उसका Size इस तरीके से आप Array को C++ में डेकलेर करते हैं Example देखने से पहले आपको यह बता दूं कि इसका भी Base Address जो है वो Array के नाम में होता है तो अकर आपको Base Address इसका Print कराना हो कभी भी जैसे आप Base Address चाहते हैं इसका Print करना जिसे हम Zero Index भी कहते हैं पहला जो Element होता है तो आप सिर्फ Array का नाम इस्तमाल कर सकते हैं Array का Name अगर आप इस्तमाल करेंगे तो वो उसका Base Address को Provide करेगा तो चलिए एक Example देखते हैं ओके तो यह रहा एक Example इसका इसका पर Example जैसे हमने अरे डिकलेर किया Integer एकसरे एकसरे और इसका Size देदी हमने 10 और इनको वैल्यूस अगर देनी हैं तो आप इस इकोल टू इनिशलाइज करना चाहते हैं तो आप डिरेक्ली यहां पे लिख सकते हैं Now, if you wish to print the first element of array तो यहां पे cout का इस्तमाल करके आप जिससे पहला है x array of 0 अगर आप लिखेंगे तो इसका पहला element जो है वो print हो जाएगा तो यह है array का declaration यह है array का initialization जिसमें total 10 values हैं आप count कर लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, or 10 और यह इसका index तो यहां पे जो 12 है इसका पहला element है वो यहां पे print होने वाला है तो हम इसे compile और run करते हैं और आप देखेंगे कि array का जो पहला element है 12 वो आपके समने print हो चुका है तो इस तरीके से आप array को समझिए कि आप इसमें क्या कर सकते हैं और क्या क्या नहीं कर सकते हैं तो चलिए कुछ experiments चुरू करते हैं तो जैसे हमने आप सबसे पहले लिखा है first element को print करना वो तो print हो गया अब जैसे तीसरा element मुझे print करना है तो आप कैसे करेंगे आप लिखेंगे यहाँ पर cout then x array इसका नाम है और यहाँ पर तीसरा element जो है वो 0,1,2 होगा तो यहाँ पर लिखेंगे 2 तो इससे क्या print हो जाएगा second number का element print हो जाएगा एक और experiment करते हैं अगर आपको कोई message देना है जैसे हम message देते हैं कि message में स्रीफ हम लिखते हैं experiment experiment हम क्या करते हैं देखें हम यहाँ पर लिखते हैं x array 0 बाद में से ही हम copy paste कर लें plus x array 1 अब मुझे क्या करना है यह पहला element है और दूसरा element है इन दोनों का sum को print कराना है तो मैं experiment यहाँ पर लिखके इस तरीके से लिख दे रहा हूं इसे ही copy करते हैं और यहाँ पर फिर से insertion लगाके यहाँ पर इसे paste कर दीजे और फिर यहाँ पर semi column लगा दीजे तो यह जो आपका statement expression है यह क्या करेगा इन दोनों का addition है इसको print करा देगा इसे फिर से compile or run करते हैं और देखते हैं कि 12 और 23 जो है वो 35 प्रिंट होता है या नहीं तब देखेंगे यहाँ पर experiment x array और यहाँ पर print हो रहा है थर्टी फाइफ इस तरीके से आप इसमें experiment कर सकते हैं और कुछ अगर आपको देखना है करके array में जैसे कि आप increment कराना चाहते हैं तीसरे जैसे यहां पर तीसरा जो आपका element है 2 है इसके आप increment कराना चाहते हैं तो भी आप करा सकते हैं तो आप यहां पर लिखेंगे x array bracket के अंदर में थे जैसे एंदर में अप्लीक सकते हैं तो इससे क्या होगा आपका यहां पर थैसे क्या है अभी 2 है यह कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा तो आप यहां पे देख सकते हैं कि पहले 3rd element प्रेंट कर रहे थे लिए नॉर्मली तो यह 2 प्रेंट हो रहता अब इसके बाद फिर से से प्रिंट कराएंगे तो यह कितना प्रिंट हो जाएगा अब एक इंक्रिमेंट करा दिया हमने तो यह इंक्रिमेंट होने के बाद में 3 प्रिंट करेगा और एक चीज और कर लेते हैं साथ में यहां पे हम हम see in का प्रयोग कर लेते हैं sorry not see in handle statement का इस्तेमाल कर लेते हैं जिससे line जो है change हो जाएगी और आपको समझने में भी आसाइनी होगी और देखने में भी आसानी होगी यहां पर भी हम handle का स्तमाल कर लेते हैं ताकि यह सारी चीजे new line में प्रिंट हो अब इसे execute करते हैं run करते हैं तो आप देखेंगे आप पहले दो था यह और अब कितना प्रिंट हो रहा है तो यह आपका पहला element है 12 दूसरा element आपका प्रिंट हो रहा है 2 आप यहां देख सकते हैं code में और 35 जो है हमने दोनों का summation प्रिंट करा दिया और जो 3 है इसे हम इंक्रिमेंट करा दिया ना कि सिर्फ इंक्रिमेंट आप और भी बहुत सारी चीजें कर सकते हैं for example जैसे इसका last element 4 इसमें मुझे 6 add करना है और 6 add करने के बाद मैं उसे print करना है तो मैं कैसे लिखूंगा यहां पर लिखना पड़ेगा और यहां पर 2 की जग हमको लिखना पड़ेगा केवल 9 और जो last element हो क्या बन जाएगा आपका 10 बन जाएगा तो अब मैं इन दोनों statement को यहां से हटा दे रहा हूं और यहां पर से केवल experiment करा रहा हूं और जो increment हमने कराया है एक से और 6 से यह दोन इंक्रिमेंटेशन आपके सामने है तो array पर इतना ही कि आप यहां पर सिर्फ integer array नी आप यहां पर float array भी declare कर सकते हैं जैसे आप यहां लिगे x यहां पर y array लिग दिजे y array ब्रैकेट में इसकी जैसे 5 और इनके elements जो हैं अगर आप बाद में initialize कराना चाहते हैं तो आप नीचे आगे एक एक करके सभी को आप value दे सकते हैं जैसे first आपको element को value देनी है तो आप यहां पे is equal to 5 लिख सकते हैं तो आपको पहला element है वो क्या बन गया 5 बन गया इसी तरीके से आप दूसरा element देना चाहते हैं तो आपको हर बार इसी तरीके से जैसे 5 element है तो यहां पर first index लिखिए जो होगा दूसरा element यहां पर 2 लिखिए यहां पर 3 लिखिए और यहां पर 4 लिखेंगे इस तरीके से आप elements दे सकते हैं तो हमने यहां पर सभी को 5 दे दिया है कुछ दूसरा number जैसे 45, 35, 25 इस तरीके से different numbers आप 15 तो यह अरे के initialization का दूसरा तरीका है पहला तरीका यह था कि आप एक line में लिख दिये यहां पर दूसरा तरीका यह कि आपने line by line लिख लिया अब जैसे यहां पर यह सभी के सभी क्या है float है तो आप यहां पर decimal value भी दे सकते हैं चाहें तो किसी ए एक को दीजे यह सभी को दीजे नंबर तो यह सारे का सारे क्या बनेंगे float variable ही बनेंगे तो इसमें आप integer और float दोनों का इस्तमाल कर सकते हैं कोई lost नहीं होगा अब इसे print कराने के लिए किसी भी एक one print करते हैं जैसे कि माल लिजे मुझे print करना ऐसी out तरीका वही रहेगा भ तो fourth number का element जो है 15 वह print होने वाला है तो यह है array का declaration उसका initialization और उसका use इस तरीके से आप C++ में array का इस्तमाल करते हैं इतना ही नहीं यदि आप एक साथ एक से ज़्यादा array को declare करना चाहते हैं एक ही line में तो आप कैसे करेंगे यहाँ पे लिए integer यहाँ पे जैसे माल लिजे array array 1 है array 1 का size दे दिजे 34 आप कोई भी size दे सकते हैं array का दूसरा नाम को यहाँ पे script size 40 इस तरीके से भी आप multiple arrays का declaration कर सकते हैं तो यह दोनों array जो बनेंगे कौन से बनेंगे यह integer array बनेंगे वैसी float में जैसे मैं आप य अरे डिकलेर किया है तो य अरे के बाद में अगर आपक भी declare कर सकते हैं इसकी size of 50 दे दिजे तो यहाँ पर आपने देगा कि multiple arrays का declaration भी आसानी की साथ किया जा सकता है अब इनको values जो है वो आप देना चाहिए तो यहीं पर दे सकते हैं otherwise next lecture में आप इसके लिए input कैसे लेंगे loop के तुरू इसे कैसे print करेंगे यह हम सीखेंगे तो अ उमेद आपको पसंद आया होगा यदि पसंद आया हो तो like button दबाना ना भूले और इस video को share करना ना भूले thank you very much next video में बहुत जल मिलते हैं see you